लॉकडाउन में पुलिस लोगों को क्यों पीट रही है? आम लोगों का ख्याल सरकार क्यों नहीं कर रही है? क्या भारत सिर्फ उनका है जिनके पास अपने घर और ताकत है? क्या मजदूर शहर से 300 किलोमीटर पैदल चलकर वापस अपने गांव भी ना जाएं? क्या सरकार चाहती है ये शहरों में ही भूखे मर जाएंगे, एक ऐसे कीटाणु की खातिर जिसका उन्हें पता भी नहीं? मैं आपका स्वागत करता हूं BOLLYGRAD के फिल्मी गलियारे में। सोशल मीडिया पर कई ऐसे वीडियोज नजर आ रहे हैं जिनमें पुलिस लोगों को पीट रही है। ये वो लोग हैं जो लॉकडाउन में घर से बाहर निकले हैं। कुछ लोग सामान लेने के लिए निकल रहे हैं, लेकिन क्या इन्हें रोकने के लिए पुलिस के डंडे बरसाना जरूरी है? ये सवाल है फिल्म डायरेक्टर अनुभव सिन्हा और writer director actor Tigmanshu Dhulia का। और ये मेरा भी सवाल है कि हमारे भारत में ऐसा क्यों हो रहा है। अनुभव सिन्हा ने Twitter पर एक वीडियो ट्वीट को रीट्वीट किया है। उसमें कुछ पुलिसकर्मी स्कूटी पर सामान ले जा रहे एक लड़के को मार रहे हैं। अनुभव ने इस वीडियो पर अपना गुस्सा जाहिर करते हुए पूछा, क्या किसी को इस तरह पीटना सही है? ये वीडियो Twitter पर वायरल है। लॉकडाउन की वजह से मजदूरों को काम नहीं मिल रहा है। ऐसे में वो लोग अपने गांव और घरों तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट, रेल बंद है। ऐसे में कई लोग पैदल ही निकल पड़े हैं। पुलिस ऐसे लोगों पर भी कड़ी कार्रवाई कर रही है। ऐसा ही एक वीडियो राइटर वरुण ग्रोवर ने शेयर किया है। उस वीडियो में पुलिस कुछ लोगों को उनके हाथों के बल सड़क पर चलवा रही है। तिग्मांशु धुलिया ने इस ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा, ये भयानक है, कुछ इस संबंध में कुछ किया जाना चाहिए। सोशल मीडिया पर इस तरह के वीडियो को अलग-अलग तरह के रिएक्शन आ रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि देश हित के लिए पुलिस इस तरह का एक्शन ले रही है। तो दोस्तों, मेरा आपसे सवाल है कि आपके पास घर है, आपके पास पैसा है, आपके पास बंगला है, आपके पास सब कुछ है, लेकिन उन मजदूरों का क्या? रोज की कमाई पर अपने बीवी बच्चों का पालन पोषण कर रहे थे। क्या वे इस वायरस के डर से मर जाएं या फिर बिन भोजन मर जाएं? तो करो, क्या भगवान इनको बचाने के लिए आएंगे? क्या भगवान फिर से जन्म लेंगे? ये मेरा सवाल आप लोगों से है।